Welcome to my YouTube channel total solution milan. दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ एक Audio Changer switch. तो दोस्तों ये स्विच जब ख़राब हो जाता है तो अगर नया वाला आप लोगों को पास नहीं होता है तो इसी स्विच से आप काम चला सकते हो। तो इसीलिए चलिए सीख लेते Audio Changer switch को रिपेयर करना। तो देखिए इसका जो लॉक है इसको स्क्रू ड्राइवर के मदद से थोड़ा थोड़ा करके प्रेशर कीजिए तो ये वाला लॉक जो है आहिस्ता आहिस्ता खुल जाएगा। उसके बाद आप प्लास के मदद ले सकते हो। तो ये स्टील का जो लॉक है इसका चार लेग मुड़ा हुआ है स्विच के साथ। तो इसको सीधा करने के बाद आप इसको आहिस्ता खींचोगे ऐसा तो देखिए ये निकल आएगा। और दोस्तों ये निकल आने के बाद अभी जो है इस स्विच को खोलना पड़ेगा दोस्तों। तो खोलने से पहले इसका जो एक पिन है देखिए, इस पिन को पहले ट्वीज़र के मदद से आहिस्ता करके ऊपर खींचिए तो ये निकल आएगा। और उसके बाद इसका अंदर का जो लॉक है वो भी बाहर आ जाएगा। देखिए इसमें दो प्लेट स्प्रिंग के साथ लगा हुआ है दोस्तों, दिखाता हूँ। देखिए ये दो प्लेट है जो स्प्रिंग के साथ लगा हुआ है। तो ये क्या होता है दोस्तों, ये तो स्विच पूरा ख़राब नहीं होता है, तो धूल मिट्टी ऐसा आके थोड़ा सा आ, इसमें रस्ट जैसा आ, मैला जम जाता है, इसी कारण काम नहीं होता है। और इस जो छः पिन है इसके अंदर भी थोड़ा बहुत मैला आ जाता है, तो उसमें क्या होता है वो स्विच काम नहीं करता है। तो बहुत जगह में मैंने देखा है दोस्तों, आ, जो स्विच होता है वो आसानी से मिलता नहीं है, नहीं तो दुकान बहुत दूर है। तो आप आ, उसको काम चलाने के लिए इसको आप रिपेयर करके लगा सकते हो, नया नया जैसा ही ये काम करेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो देखिए थोड़ा प्लास के मदद से इसको थोड़ा दबा के आपको देखना है, आ, थोड़ा सा लूज़ हो जाएगा। उसके बाद प्लास के मदद से ऐसे आप पिन को प्रेशर कीजिए तो आहिस्ता आहिस्ता पिन जो है बाहर निकलता रहेगा। देखिए ऐसा प्लास को पकड़िए, थोड़ा थोड़ा करके प्रेशर कीजिए, उसके बाद एक एक करके पिन जो है बाहर निकलता रहेगा दोस्तों। वो अंदर जो एक लॉक होता है प्लास्टिक के अंदर, उससे निकल जाएगा लॉक से। तो उसके बाद आप इसको हाथ से पकड़ के एक एक करके पिन को बाहर खींच लीजिए। तो एकदम आसान है दोस्तों, ये अगर आप आ, सीख लेते हो तो आप काम चला सकते हो जब आपको नया स्विच नहीं मिलता है। तो देखिए इसके अंदर जो थोड़ा सा रस्ट है, मैला है, उसको आप लिक्विड से साफ़ कर सकते हैं और नाइफ के मदद से भी ऐसा आप इसको घिस के साफ़ कर लीजिए। तो मैं जल्दी से इसको साफ़ कर लेता हूँ। तो छः के छः ये पिन को साफ़ करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों ये जो प्रेशर प्लेट है इसको भी आपको नाइफ के मदद से थोड़ा घिस के इसको भी साफ़ करना पड़ेगा। देखिए आहिस्ता आहिस्ता इसको घिसने से, दबा के मत घिसिए, नाजुक होता है। तो देखिए पूरा साफ हो गया। अभी इसको जो है प्रेशर प्लेट को ढांचे में रखिए। उसके बाद इसका जो स्प्रिंग का लॉक है वो ट्वीज़र से पकड़ के ऐसे आहिस्ता आप लोग बैठा दीजिए तो आसानी से बैठ जाएगा दोस्तों। छोटा सा जो स्प्रिंग है इस प्लेट को प्रेशर करके रखता है। तो दोस्तों ये वीडियो इसीलिए डाल रहा हूँ, बहुत सारा जो भाई है वो लोग कमेंट करता है उसका स्विच का प्रॉब्लम है, स्विच कहाँ पे मिलेगा, नज़दीक में नहीं है दुकान। तो वो भाई लोग आप इस वीडियो को देखने के बाद अपने आप खुद का जो स्विच का प्रॉब्लम है वो आप लोग ठीक कर सकते हो। नया स्विच लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर पिन थोड़ा सा भी सही रहता है तो इससे कम चल जाएगा। तो देखिए एक एक करके पिन अभी हम इसमें डालेंगे, एक एक करके आहिस्ता आहिस्ता। छः पिन है दोस्तों, तो एक एक करके आहिस्ता आहिस्ता डाल के थोड़ा हाथ से प्रेशर कर दीजिए तो देखिए आसानी से अंदर चला जाएगा। इसके बाद दोस्तों इस पिन को फिर से लॉक पोजीशन में लाना पड़ेगा, तो इसीलिए आपको थोड़ा प्लस का सहायता लेना पड़ेगा दोस्तों। तो प्लस से आप थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा करके इसको दबाइए तो आपको महसूस होगा कि पिन थोड़ा अंदर जाके लॉक हो रहा है। ठीक है, ऐसा कुछ महसूस होगा कि पिन थोड़ा अंदर गया उसके बाद लॉक हो गया।
तो ऐसे करके आप छः पिन को आप ऐसे प्रेशर कीजिए आहिस्ता आहिस्ता, तो अंदर जाने के बाद वो लॉक हो जाएगा। एकदम आसान है दोस्तों ये स्विच रिपेयर करना, ये कभी भी ख़राब नहीं होता है, पूरा ये बहुत दिन चलता है। थोड़ा रस्ट पड़ने के कारण धूल मिट्टी। और इसका देखिए अभी जो एक लॉक है ये देखिए ऊपर, और इस स्विच में भी एक लॉक रहता है चैनल, तो चैनल सीधा इसके अंदर डालने से सीधा चला जाता है। देखिए अंदर वो चैनल में ही स्विच अप डाउन करता है। तो अभी इसको थोड़ा प्रेशर करके पकड़ के रखिए। उसके बाद जो इसका पिन है दोस्तों उसको आपको लगाना पड़ेगा ऐसे। पहले ऊपर वाला हिस्सा को लगा दीजिए स्प्रिंग को, स्प्रिंग के पास थोड़ा प्रेशर करने से देखिए ये लॉक लग गया है। अभी देखिए अप डाउन भी कर रहा है। अभी इसका जो मेटल का जो लॉक था स्विच को जो पकड़ के रखता है उसको आप सही से पकड़ के उसका चैनल में डाल दीजिए। देखिए ये एकदम सही से बैठ गया है। और उसके बाद इसका जो चारों लॉक है प्लास से आहिस्ता आहिस्ता करके थोड़ा टेढ़ा कर दीजिए तो ये स्विच आसानी से सेट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर मेरा चैनल का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए नया नया वीडियो पाने के लिए। और दोस्तों मैं सोचता हूँ ये वाला वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि जहाँ पे आपको लोगों को स्विच नहीं मिलता है तो काम चलाने के लिए आप वही वाला जो स्विच है उसको ही आप रिपेयर करके ऐसे आप लगा सकते हो। और जो टेक्नीशियन नहीं है, नॉन टेक्नीशियन है, वो भी आप लोग ऐसे आ, स्विच को खोल के आप रिपेयर करके खुद का जो प्रॉब्लम है वो आप लोग सॉल्व कर सकते हो। तो इसी कारण मैंने ये वाला वीडियो डाला हूँ। तो बाद में मैं और थोड़ा भी आ, कई वीडियो डालूँगा स्विच के ऊपर, तरह तरह का जो स्विच होता है वो एकदम ख़राब नहीं होता है दोस्तों। थोड़ा सा प्रॉब्लम के लिए वो स्विच कैंसिल हो जाता है, हम लोग फेंक देते, तो उसको ही आप रीयूज़ कर सकते हो। तो उसका वीडियो हम आ, लाएंगे। तो देखिए ये स्विच एकदम ओके हो गया दोस्तों। थोड़ा सा भी जो प्रॉब्लम था इसका लूज़ कनेक्शन वगैरह, तो हम मीटर से इसको नाप के आप लोग को दिखाते हैं। देखिए इसका कंटिन्यूटी मोड एकदम सही दिखाएगा, वन ओम्स करके दिखाएगा हर स्विच का पिन में।
तो देखिए इसका भी कंटिन्यूटी लेंगे हम, इसका भी सही दिखा रहा है। आप थोड़ा स्विच को दबा के हम देखेंगे तो सारी पिन का जो कनेक्शन है दोस्तों वो सही से ठीक हो गया। तो दो, दोस्तों देखिए ऐसा करके आप लोग आपका जो स्विच का प्रॉब्लम है वो आप लोग ठीक कर सकते हो, जो कि Audio Changer switch है। तो हमेशा इस स्विच में प्रॉब्लम आता है बहुत सारा। तो okay, thank you watching my video.